नमस्कार, welcome to bihar civils. मैं हूं Alok Singh और आज के इस video में डिस्कस करेंगे 27 फरवरी 2022 के bihar current affairs, साथ में नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स भी डिस्कस करेंगे। तो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो BPSC, CDPO, Bihar SI, Bihar SSC या फिर बिहार के दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, तो bihar civils को ज़रूर सब्सक्राइब करें। PDF हर दिन की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले आप सभी को मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस देना चाहूँगा। मैं एक चेंजेस ला रहा हूँ इस वीडियो सीरीज़ में, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ऑब्वियसली हो सकता है आप में से बहुत लोग गुस्सा हो मेरे पे, लेकिन मैं आपका इस गुस्से को सहन करने के लिए रेडी हूँ एंड ऑफकोर्स आप लोग का हक बनता है। लेकिन एक चेंजेस है करना चाहता हूँ, because देखिए कुछ चीज़ें होती है, कुछ ब्रॉड करने की कोशिश में कुछ तो चेंजेस लाने पड़ते हैं, वो भी वक्त के अकॉर्डिंग। मैं उम्मीद करूँगा जिस तरह से आप इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हो, आगे भी आप सपोर्ट करोगे, ठीक है। अब ये चेंजेस क्या है, तो देखिए मैं आपको हर दिन प्रोवाइड करता हूँ Bihar plus national plus international current affairs, ठीक है। हर दिन हर वीडियो में आपका ये तीन सेक्शन से करंट अफेयर्स होते ही होते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ कर रहा हूँ सेपरेशन नेशनल और इंटरनेशनल का और बिहार का, ठीक है। इसको हम सेपरेट कर रहे हैं, लेकिन कोई भी क्वालिटी की इसमें कॉम्प्रोमाइज़ हम कभी नहीं करेंगे, ठीक है। आपको जिस तरह से भी दिया जाएगा, अगर मैं आपको प्रोवाइड करूँ, Alok Singh अगर आपको प्रोवाइड करा, तो क्वालिटी आपको जिस तरह से मिलती है उसी तरह से मिलेगी, ठीक है। बस इतना ही नहीं कर रहा हूँ, बिहार से रिलेटेड जो करंट होंगे वो आपको इसी चैनल पर मिलेंगे, bihar civils पे, ठीक है, bihar civils पे मिलेंगे। लेकिन नेशनल और इंटरनेशनल के लिए मैं एक नया चैनल ओपन कर रहा हूँ और वो नया चैनल 1 मार्च से शुरू हो जाएगा। देखिए एक चीज़ें हैं, जिस तरह से नेशनल इंटरनेशनल इस पे चल रहा था, आपको 28 मार्च तक सब कुछ साथ में आपको इस पे मिलेगा। बस सेम चीज़ 28 मार्च के बाद से 1 मार्च से आपको एक दूसरे चैनल पे मिलना शुरू हो जाएगा। उसका मैं लिंक आपको दूंगा, वो सब चीज़ों के लिए आप घबराइए नहीं, वो सब मैं पूरा उसका मैं आपको बता दूंगा कि कहाँ पे आपको ये करना है सब्सक्राइब। तो बिहार से रिलेटेड जितने भी होंगे वो तो आपको यहीं पे मिलेंगे, ठीक है, इसी पे। लेकिन नेशनल इंटरनेशनल के लिए थोड़ा मैं ब्रॉड करने के लिए एक नया चैनल ओपन कर रहा हूँ। लेकिन चीज़ें जिस तरह से मेरा जो तरीका है हर चीज़ वही होगा, सेम होगा। और आप पिछले पिछले 100 दिनों से आप इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हो, तो यही सीरीज़ आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है। बिहार करंट ये डेली नहीं आएगा, ये वीकली हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ बिहार करंट, क्योंकि इसमें प्योर बिहार करंट होगा, 100% ये बिहार करंट होगा। नेशनल इंटरनेशनल दूसरे चैनल पे ये आएगा, ठीक है। तो करंट अफेयर्स पढ़िए, मैं करंट अफेयर्स में आपको एकदम से बढ़िया बना दूंगा, इसकी गारंटी मैं देता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं बस चेंजेस कर रहा हूँ एंड ऑब्वियसली आप लोग गुस्सा कर रहे होगे, लेकिन ठीक है, आप थोड़ा सा सपोर्ट दे दो, मैं वादा करता हूँ आपको इसी तरह से हमेशा प्रोवाइड करता रहूँगा। कभी भी जो ये बिहार के करंट अफेयर्स हो या नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर्स हो, कभी भी आपको मैं पेड नहीं दूंगा, कभी भी पेड नहीं करूँगा। बस थोड़ा सा आपकी सपोर्ट चाहिए, कभी भी हमेशा ये मैं आपको फ्री प्रोवाइड करता रहूँगा ऑलवेज। और इसका PDF भी आपको फ्री में ही रहेगा, वीडियो भी फ्री में ही रहेगा जब तक मैं करंट अफेयर्स मैं वीडियोस बनाता रहूँगा, ठीक है। आप बस इसका थोड़ा सपोर्ट कर दो, थोड़ा सा आप ये चीज़ देख लो, ठीक है। बाकी चीज़ें तो बाकी थोड़ा सा मैंने आपका टाइम ले लिया, लेकिन कोई नहीं, कुछ चीज़ें समझाने होती हैं तो उसको थोड़ा सा लेना पड़ता है। So first question, who has become the principal secretary of chief minister Nitish Kumar? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रधान सचिव कौन बन गए हैं? तो प्रधान सचिव बने हैं doctor A Siddharth. Option A is the correct answer. कुछ दिन पहले आपको पता होगा आमिर सुबहानी ये बने हैं बिहार के चीफ सेक्रेटरी, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, JPN यानी कि Jayaprakash Narayan international airport Patna has started with facilities for the senior citizens and disabled person recently. तो JPN अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पटना ने हाल ही में वरिष्ठ नागरिकों और विकलांग व्यक्तियों के लिए सुविधाओं के साथ शुरुआत की है। कौन सी सुविधा यहाँ पे शुरुआत करी गई है? तो ये सुविधा है, ये फैसिलिटीज़ है Ambulift. Option A is the correct answer. इसमें जो डिसेबल्ड पर्सन हैं या फिर सीनियर सिटीजन्स हैं उनको एयरपोर्ट से फ़्लाइट में चढ़ने के लिए ये काफ़ी मदद उन्हें साबित होगा। एक चीज़ और है कि JPN international जो है, जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसको शामिल किया गया है 200 बेस्ट सर्विंग एयरपोर्ट में, ठीक है। भारत का जो है 7 एयरपोर्ट शामिल है इस कैटेगरी में और इसमें पटना का JPN international airport भी शामिल है। हाल ही में बिहार के एयरपोर्ट, एक और एयरपोर्ट था जो न्यूज़ में था और वो था गया इंटरनेशनल एयरपोर्ट।
ठीक है, वो क्यों था न्यूज़ में? तो देखिए, गया का हर एयरपोर्ट का एक कोड होता है, तो गया का जो कोड है वो है GAY। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा गे प्रोनाउंसिएट होता है, तो इसको चेंज करके किया जाना है YAG, और इसको किया है, ये प्रपोजल रखी गई है, एक्चुअली अभी चेंज नहीं हुआ है। ठीक है, किसने रखी है? तो स्टैंडिंग कमेटी ऑफ पार्लियामेंट ने। नेक्स्ट है, the multi nation exercise Cobra Warrior 22 is organised annually by which country? तो बहुराष्ट्रीय अभ्यास कोबरा वॉरियर 22 किस देश द्वारा प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है? तो कौन सा यह देश है? United Kingdom. Option B is the correct answer. और ये एक एयर एक्सरसाइज है। ठीक है, क्या है ये? एक एयर एक्सरसाइज है। तो भारत का कौन सा एयरक्राफ्ट इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है? तो LCA Tejas, light combat aircraft Tejas इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। और हाल ही में सिंगापुर में एक एयर शो हो रहा था, उसमें भी भारत का LCA तेजस ही पार्टिसिपेट करने गया था, तो ये भी याद रखिए। ये जो एक्सरसाइज है कोबरा वॉरियर 22, ये इसमें बहुत सारे कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जैसे स्वीडन हो गया, सऊदी अरबिया हो गया, बुल्गारिया हो गया, ठीक है, इंडिया तो है ही obviously. Next question, which become the first university in India to get NBA accreditation? तो ये एक सर्टिफिकेशन होता है कि कौन सी यूनिवर्सिटी कितनी अच्छी है, उसके अकॉर्डिंग ये एक दिया जाता है। NBA मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है? तो ये विश्वविद्यालय है Chandigarh university. Option C is the correct answer. एक और है जैसे नैक का भी जो है सर्टिफिकेशन मिलता है, नैक A+ इसको दिया गया है। इसको नैक A+ के साथ साथ इसको NBA accreditation, ठीक है, दोनों साथ में इसको सर्टिफिकेट दिया गया इस यूनिवर्सिटी को, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी को। एंड चंडीगढ़ ऑब्वियसली कहाँ पे है? चंडीगढ़ एक्चुअली में पंजाब और हरियाणा के पास है। पंजाब हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़ इनफैक्ट, और यहाँ तक कि चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी भी है, ठीक है। Next question, which institute has launched Kisan mobile app? किस संस्थान ने किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये कौन सा संस्थान है? तो किसान मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है IIT Roorkee ने। Option D is the correct answer. Kisan mobile app का क्या यूज़ है? इसमें क्या है कि जो फार्मर्स हैं हमारे वो इजीली एक्सेस कर सकते हैं weather bulletin at the block level. अब देखिए, अब जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है वो जो वेदर बताता है तो हम वो क्या बताता है, पूरे शहर का बताएगा, पूरे उस रीजन का बताएगा, ठीक है, उस तरह से बताता है। लेकिन अगर ब्लॉक लेवल पे जानने की बात करी जाए तो कौन सा बताएगा, तो वो ऐप यहाँ पे लॉन्च किया है आईआईटी रुड़की ने, ताकि ब्लॉक लेवल फार्मर्स को पता चले कि हमारे ब्लॉक में किस तरह की वेदर वगैरह होगी, कि हम किस तरह से खेती उसमें करेंगे, ये सब चीज़ें। और भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी एडवाइजरी है, बुलेटिन्स हैं, वो सब चीज़ें आपको इस ऐप पे मिलेंगे। अब जैसे रिसेंटली कुछ आईआईटीज़ जो हैं वो न्यूज़ में थे। वैसे ये आईआईटी रुड़की कहाँ पे है? उत्तराखंड में, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अब कुछ आईआईटीज़ की हम बात करें, जैसे आईआईटी जोधपुर। आईआईटी जोधपुर क्यों न्यूज़ में था? तो आईआईटी जोधपुर ने एक चेस्ट एक्सरे इमेज के थ्रू ये कोविड-19 को डायग्नोसिस करने वाला एक ऑटोमेटेड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक जो है वो डेवलप किया है आईआईटी जोधपुर ने, ठीक है। अब जैसे आईआईटी मद्रास है, आईआईटी मद्रास जो है इसने एक डेवलप करी है एक्वा मैप। क्या करेंगे एक्वा मैप के थ्रू? तो ये एक वाटर मैनेजमेंट के लिए मैप है, ठीक है, ताकि जो वाटर प्रॉब्लम्स हैं उसको सॉल्व किया जा सके, ठीक है। इसी तरह से है एक आईआईटी हैदराबाद, ये न्यूज़ में क्यों था? तो इसने एक पोर्टल डेवलप करी है, कौन सा? स्वराज एबिलिटी। स्वराज एबिलिटी ये जो पोर्टल है ये डिसेबल्स पर्सन्स के लिए है, जो कोई जॉब्स वगैरह अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ढूंढ पाएंगे स्वराज एबिलिटी पे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Author of the book the great tech game shaping geopolitics and destinies of nations. The great tech game shaping geopolitics and the destinies of nations पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक को लिखा है the great tech game Anirudh Suri. Option A is the correct answer. हाल ही में एक बुक लिखी गई है A nation to protect, इसको लिखा है प्रियम गांधी मोदी ने। प्रियम गांधी मोदी एक्चुअली में यह नेशन टू प्रोटेक्ट है जो पिछले 2 सालों में कोविड-19 की जो क्राइसिस चल रहे थे उसमें पीएम मोदी ने कैसे इसको संभाला है, कैसे इसको बैलेंस किया है, ठीक है, इस पे ही ये बुक लिखी गई है। एक बुक है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, इस बुक को किसने लिखा है? नवदीप सिंह गिल, ठीक है। एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है the immortal king Rao, किसने लिखी है? वोहिनी वारा ने। A little boy of India, अभी हमने गोल्डन बॉय वो देखा था, ठीक है, यह है a little boy of India, इसको किसने लिखा है? रस्किन बॉन्ड ने। तो याद रखिएगा ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। Next question, DRDO and IIT Delhi has successfully demonstrated India's first quantum key distribution link between. DRDO और IIT Delhi ने भारत के पहले क्वांटम कुंजी वितरण लिंक का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया, कहां से कहां तक में? तो ये जो क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक स्थापित किया गया है ये किया गया है प्रयागराज एंड विंध्याचल के बीच में। Option C is the correct answer. और DRDO जो है defence research and development organisation है, IIT Indian Institute of Technology Delhi. और आपको मालूम होगा कि हाल ही में IIT जो है पहली बार किसी दूसरे देश में ओपन होने जा रहा है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और वो कहाँ पे होगा? वो होगा UAE में, ठीक है। Next, Tanishka Kotia and Ridhika Kotia have been appointed as Beti Bachao Beti Padhao brand ambassador for which city? Tanishka Kotia और रिधिका कोटिया को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है दोनों को। कौन कौन? तनिष्का कोटिया और रिधिका कोटिया को।
तो ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के ब्रांड एम्बेसडर होंगे गुरुग्राम के लिए। Option B is the correct answer. Gurugram Haryana में है और ये वही प्लेस है जहाँ पे इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अब तक 102 मेंबर हो चुके हैं, 102 मेंबर हो चुके हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस के। गुरुग्राम में ही देश का पहला हेली हब बनने जा रहा है। Next question, which states Chamba district has become the 100th Har Ghar Jal district? किस राज्य का चंबा जिला 100वां हर घर जल जिला बन गया है? तो ये 100th है। तो ये यहाँ पूछा जा रहा है कि ये चंबा डिस्ट्रिक्ट आखिर किस राज्य का है? यह है हिमाचल प्रदेश का Chamba district. Option B is the correct answer. और ये जो हर घर जल योजना थी, इसके तहत जो भी टैप वाटर है, नल का जो जल है, उसको हर घर तक पहुंचाने की इसमें थी, क्योंकि एक मिशन है जल जीवन मिशन, ठीक है। क्या है? जल जीवन मिशन, जिसको पीएम मोदी ने 2019 में ही अनाउंस किया था और इसका टारगेट रखा गया था 2024 तक। 2024 तक हर घर में टैप वाटर यानी नल का जल पहुंचाने की ये बात करी गई थी गांव में, रूरल एरियाज़ में, ठीक है। कब तक? 2024 तक। और एक इसी तरह का जो है जल जीवन मिशन जो है वो बिहार का भी है, ठीक है, जो कि ऑब्वियसली जो बिहार का है हर घर नल का जल, ये पहले से ही चल रहा है, क्योंकि बिहार सरकार ने एक बहुत इम्पोर्टेंट अम्ब्रेला योजना शुरू करी थी। इस योजना का नाम है निश्चय 7 निश्चय, ठीक है, 7 निश्चय ये था, 7 रिजोल्यूशन ये योजना थी। इसके तहत बहुत सारे योजना थे। इसका अब फेज़ 2 चल रहा है, 2.0 ये चल रहा है इसका, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। हालांकि मैं इस पर कंप्लीट वीडियो लाऊंगा अलग से, आपको पूरी कंप्लीट डिटेल इस स्कीम के बारे में बताऊंगा मैं, ठीक है। फर्स्ट फेज़ इसका हो चुका है, सेकंड फेज़ इसका चल रहा है, तो इसके बारे में मैं ज़रूर बताऊँ क्योंकि इससे पूछा जा सकता है एग्जाम्स में।
Next, which female cricketer has become the first female player to score 50 runs in 26 balls? कौन सी महिला क्रिकेटर 26 गेंदों में 50 रन बनाने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई है? तो ये कौन है? ये हैं Richa Ghosh. Option D is the correct answer. 26 ball में इन्होंने 50 रन बनाकर एक रिकॉर्ड कायम कर दिया। ये पहली इंडियन वीमेन हो गई, पहली वीमेन ही कहिए ये हो गई, ठीक है। और इन्होंने ये मैच किसके अगेंस्ट था? न्यूजीलैंड, ठीक है। अच्छा, पिछला जो रिकॉर्ड था वो किसके नाम था? वो था वेदा कृष्णमूर्ति, ठीक है। ये भी विमेन क्रिकेट प्लेयर हैं वेदा कृष्णमूर्ति। इन्होंने 32 बॉल पे 32 बॉल्स पे 50 रन्स बनाए थे और यहाँ पे देख सकते हो रिकॉर्ड टूट गया। ये 26 बॉल पे ही 50 रन बना दिया है ऋचा घोष ने। Next question, when was National War Memorial's third anniversary observed? राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की तीसरी वर्षगांठ कब मनाई गई है? तो ये देख सकते हो नेशनल वॉर मेमोरियल्स है, इसकी तीसरी वर्षगांठ जो है वो 25 फरवरी को मनाई गई। Option B is the correct answer, ठीक है। और पीएम मोदी ने इसको 2019 में ही, 2019 में 25 फरवरी को डेडिकेट कर दिया था नेशन को, इसको इनाग्रेट कर दिया था, ठीक है। वॉर मेमोरियल्स जो भी अब तक भारत के लिए जिन सोल्जर्स ने कुर्बानी दी है, वीर गति को प्राप्त हुए हैं, ठीक है। एक चीज़ और है, हाल ही में सरकार ने, ये सरकार एक्चुअली कोर्ट शायद है, ठीक है, मैं बताऊंगा बाद में, लेकिन एक चीज़ वर्ड जान लीजिए, जो हम वर्ड यूज़ करते हैं ना, जो सोल्जर्स इन जगहों पे मारे जाते हैं उनके लिए क्या यूज़ करते हैं? शहीद। तो यहाँ पे जो भी आर्म्ड फोर्सेस हैं वो अब क्या करेंगी कि जो शहीद वर्ड है उसका इस्तेमाल नहीं करेगी, क्योंकि शहीद उसके लिए यूज़ किया जाता है जो किसी मतलब किसी रिलीजियस के लिए हो रहा है, किसी धर्म के लिए फाइट कर रहा है और वो डेथ में चल गया है, ठीक है, डेथ हो गया। तो इसलिए हम या तो वीर गति यूज़ करेंगे या फिर बलिदानी कहेंगे, ठीक है, उन्होंने बलिदान दिया, तो इस तरह की वर्ड यूज़ करने के लिए तो बेस्ट वर्ड तो ये है वीर गति को उन्होंने प्राप्त कर लिया है। तो जो लोग भी वीर गति को प्राप्त किए हैं अब तक, उन सभी का इस मेमोरियल में नाम यहाँ पे लिखा जाए, ये चारों तरफ ऐसे ऐसे बनाया गया है, ठीक है। और हाल ही में जो अमर जवान ज्योति को शिफ्ट कर दिया गया। ये यहाँ पे आप दिख रहा होगा, ये इंडिया गेट है, ठीक है। ये पिक्चर में ये इंडिया गेट है। तो इंडिया गेट के यहाँ पे आगे में एक हुआ करता था अमर जवान ज्योति, जो कि पिछले 75 सालों से ये यहीं पे जलता था, ठीक है। लेकिन ये अभी भी जल रहा है, लेकिन अब ये यहाँ पर गेट के पास नहीं है, बल्कि इस अमर जवान ज्योति को भी शामिल कर लिया गया है नेशनल वॉर मेमोरियल में। और ये जो आप पिलर देख रहे हो, इसके नीचे यहाँ पे इसको लगाया गया है, क्योंकि थोड़ा दिन पहले इस पर एक र्यूमर ये फैल गया था कि अमर जवान ज्योति को गवर्नमेंट ने बुझा दिया है, तो ऐसा नहीं है, यहाँ से इसको बस शिफ्ट कर दिया गया, क्योंकि ये भी उन वीर सोल्जर्स के लिए ही बनाया गया है, तो इसलिए उनको भी शामिल कर लिया गया है अमर जवान ज्योति को भी यहीं पे, ठीक है। और ठीक इसी तरह मैंने अपने फादर को भी इस चीज़ को समझाया, क्योंकि वो भी पूछ रहे थे कि अच्छा क्या अमर जवान ज्योति को सच में गवर्नमेंट ने वो कर दिया है, हटा दिया है? तो मैंने बताया कि नहीं, उसमें बुझाया उझाया नहीं है, बस उसको शिफ्ट वहाँ से करके यहाँ पे कर दिया है ये चीज़ें, क्योंकि बहुत र्यूमर भी यहाँ पे फैल जाते हैं और इवन फैलाए जाते हैं जानबूझ के, ये भी हमने देखा है। Next, which of the following has opened recently a new cyber security hub in Bengaluru? तो निम्नलिखित में से किसने हाल ही में बेंगलुरु में एक नया साइबर सुरक्षा केंद्र खोला है? तो यह है IBM। Option D is the correct answer, international business machine. तो ये था 99th video, obviously very pleasant. So 100th video हम कंप्लीट करेंगे और 101 से वहाँ से शुरुआत करेंगे। So thank you for watching Bihar civils, see you in the next video. जय हिंद।